Welcome back friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका। बंधुओं, इस वीडियो में हम लोग जो इस बार ओलंपिक आयोजित हुआ है उस ओलंपिक से जुड़े हुए महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इस वीडियो को। देखिए बंधुओं, पहला प्रश्न है हम लोगों का कि 2020 का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक कहाँ आयोजित किया गया था या कहाँ आयोजित किया गया। तो बंधुओं, 2020 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है उसका आयोजन टोक्यो में हुआ है। कहाँ हुआ है? टोक्यो में। टोक्यो कहाँ है बंधुओं? टोक्यो जापान में है। यह जापान की राजधानी है। बंधुओं, 2020 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक है वो 2020 में होना था, लेकिन कोविड के कारण 2020 में इसका आयोजन नहीं हो पाया। इसका आयोजन 2021 में हुआ है। यह तेईस जुलाई, 23 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त, 23 जुलाई से लेकर के 8 अगस्त तक ये चला है। यानी कि 23 जुलाई से शुरू हुआ था और 8 अगस्त को ये समाप्त हो गया है। तो यहाँ से भी प्रश्न पूछ सकता है आपको कि 2020 का ग्रीष्मकालीन ओलंपिक जो 2021 में हुआ है वो कब शुरू हुआ था और कब समाप्त हो गया। तो इस डेट को भी आप याद रखेंगे। अगला प्रश्न है हम लोगों का, प्रश्न संख्या 2, ये कहता है क्या कि 2020 ओलंपिक का शुभंकर क्या है। आप याद रखेंगे ये है मिराई तोवा। मिराई तोवा। 2020 ओलंपिक का शुभंकर का नाम मिराई तोवा है। अगला प्रश्न है हम लोगों का, ओलंपिक 2020 कौन सा संस्करण है? याद रखेंगे बंधुओं, ये जो ओलंपिक है ये 32वां संस्करण है। कौन सा? 32वां, याद रखेंगे। 31वां जो है बंधुओं वो 2016 में हुआ था। कब हुआ था? 31वां 2016 में हुआ था, रियो डी जेनेरियो में। कहाँ? रियो डी जेनेरियो में हुआ था, जेनेरियो 31वां हुआ था। और 33वां जो है बंधुओं, 33वां याद रखिएगा, 33वां ग्रीष्मकालीन ओलंपिक का आयोजन आपको पेरिस में होगा। पेरिस कहाँ, पेरिस कहाँ है? पेरिस फ्रांस में है, या फ्रांस की राजधानी है। तो 33वां याद रखिएगा पेरिस में आयोजित किया जाएगा और 32वां टोक्यो में आयोजित किया गया है। 31वां कब आयोजित किया गया था? 2016 में। कहां पर? रियो डी जेनेरियो में। अगला प्रश्न है हम लोगों का बंधुओं, Tokyo Olympic 2020 के उद्घाटन समारोह का आदर्श वाक्य क्या था? आप याद रखेंगे आदर्श वाक्य जो है इस ओलंपिक का था वो है आपका united, united by emotions, emotions, united by emotions. इस बार के ओलंपिक यानी कि 2020 का जो ओलंपिक है जो 2021 में आयोजित किया गया है उसका उद्घाटन समारोह का आदर्श वाक्य था। क्या आदर्श वाक्य था बंधुओं? United by emotions. अगला प्रश्न है हम लोगों का, ओलंपिक 2020 के समापन समारोह में, समापन समारोह का फिर से पढ़ देते हैं, ओलंपिक 2020 के समापन समारोह का थीम क्या था? आप याद रखेंगे इसका थीम था worlds, worlds we, worlds we share. तो 2020 टोक्यो ओलंपिक के समापन समारोह का थीम क्या था? Worlds we share. अगला प्रश्न है हम लोगों का बंधु, टोक्यो ओलंपिक के उद्घाटन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? आप याद रखेंगे जो इस बार के ओलंपिक में भारतीय ध्वजवाहक थे वो हैं MC Mary Kom, MC Mary Kom और दूसरा मनप्रीत सिंह, मनप्रीत, मनप्रीत सिंह। ये दो लोग इस बार के ओलंपिक के ध्वजवाहक थे। एमसी मैरी कॉम का संबंध बॉक्सिंग से है, ये महिला बॉक्सर हैं, बहुत ही प्रसिद्ध महिला बॉक्सर हैं एमसी मैरी कॉम। ये छह बार की जो बॉक्सिंग का वर्ल्ड चैंपियनशिप होता है उसकी विजेता रही हैं एमसी मैरी कॉम। इनको सुपर मॉम कहा जाता है। क्या कहा जाता है बंधुओं, याद रखिएगा, सुपर मॉम, सुपर मॉम के नाम से जानी जाती हैं एमसी मैरी कॉम। इनको मैग्निफिसेंट मैरी भी कहा जाता है, इस नाम से भी ये जानी जाती है। किस नाम से? मैग्निफिसेंट, मैग्निफिसेंट मैरी। बंधुओं आप याद रखिएगा 2003 में मैरी कॉम को अर्जुन पुरस्कार मिला है। अर्जुन पुरस्कार 2003 में मिला है। 2006 में इनको पद्मश्री मिला है। पद्मश्री कब मिला है इनको? 2006 में। 2009 में इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है। राजीव गांधी राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इनको मिला है 2009 में। खेल रत्न पुरस्कार पुरस्कार 2009 में इनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है। 2013 में इनको पद्म भूषण मिला है। पद्म भूषण पुरस्कार जो है, पद्म भूषण पुरस्कार कहिए, पद्म भूषण सम्मान कहिए, पद्म भूषण पद्म भूषण कब मिला है इनको? 2013 में। और 2020 में इनको पद्म विभूषण मिला है। पद्म विभूषण इनको मिला है 2020 में। बंधुओं, मनप्रीत सिंह जो हैं ये भारतीय हॉकी टीम के कैप्टन हैं। हॉकी टीम के कैप्टन हैं, हॉकी टीम के कैप्टन हैं, के कप्तान। मनप्रीत सिंह भारतीय हॉकी टीम के कप्तान हैं। अगला प्रश्न है हम लोगों का बंधुओं, और मैरी कॉम के बारे में तो हमने बताया ही आपको, ये बहुत ही प्रसिद्ध महिला बॉक्सर हैं। हालांकि इस बार के ओलंपिक में दुर्भाग्यवश इनको मेडल नहीं मिल पाया, लेकिन इनका जो खेल जीवन आप देखेंगे बहुत ही सराहनीय है और अनुकरणीय है। अगला प्रश्न आप देखिए, ओलंपिक 2020 के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन था? आप याद रखेंगे दो, इस बार का जो ओलंपिक समारोह हुआ है उसके समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक जो हैं वो हैं थे कौन थे? याद रखिएगा बजरंग पूनिया। बजरंग पूनिया। क्या फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं क्वेश्चन देख लीजिए। ओलंपिक 2020 के समापन समारोह में भारतीय ध्वजवाहक कौन थे? आप याद रखेंगे कौन थे? बजरंग पुनिया। बंधुओं, बजरंग पुनिया जो है इनका संबंध रेसलिंग से है। फ्री स्टाइल रेसलिंग जो है कुश्ती, उसके खिलाड़ी हैं बजरंग पुनिया। और ये जो है इस बार का जो ओलंपिक हुआ है उसमें कांस्य पदक प्राप्त किया है इन्होंने। कौन सा पदक? कांस्य पदक प्राप्त किया है 2020 के ओलंपिक में। पैंसठ केजी वर्ग में, पैंसठ केजी जो पुरुषों का वर्ग था उसमें इन्होंने कांस्य पदक प्राप्त किया है इस बार के ओलंपिक में, यानी कि 2020 के ओलंपिक जो 2021 में संपन्न हुआ उसमें बजरंग पुनिया को कौन सा पदक मिला है? आप याद रखेंगे कांस्य पदक मिला है। और यही जो है आपका समापन समारोह के भारतीय ध्वज वाहक थे। कौन? बजरंग। ये देखिए क्या कहता है, टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक जीतने वाला भारतीय कौन है? तो आप याद रखेंगे मीराबाई, मीराबाई चानू, मीराबाई चानू, मीराबाई चानू टोक्यो ओलंपिक में पहला पदक जीतने वाले भारतीय हैं। बंधुओं, ये महिला वेट लिफ्टर हैं। इन्होंने उनचास के जी उनचास के जी महिला वर्ग में वेट लिफ्टिंग में रजत पर, रजत पदक रजत रजत पदक जीता है। बंधुओं, मीराबाई चानू जो हैं 2014 का जो कॉमनवेल्थ गेम था, 2014 के कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने सिल्वर जीता था, सिल्वर पदक जीता था। 2018 के कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने गोल्ड जीता है, गोल्ड। 2017 का जो वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग चैंपियनशिप था उसमें इन्होंने गोल्ड जीता है। ये 48 केजी महिला वर्ग था, 48 केजी महिला वर्ग था। और 2020 का 2000 और ये भी ये दोनों जो था 48 केजी 2014 और 2018 में जो इन्होंने पदक जीता था वो 48 केजी महिला वर्ग था, 48 केजी 48 केजी महिला वर्ग था। 2020 के एशियन चैंपियनशिप में जो ताशकंद में हुआ था उसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता है, कांस्य पदक मीराबाई चानू जीत जीती हैं। 2018 में इनको पद्मश्री पद्मश्री और राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार इनको दिया गया है मीराबाई चानू को। अगला प्रश्न है बंधु हम लोगों का, प्रश्न संख्या नौ, किस भारतीय ने 2020 के ओलंपिक में स्वर्ण पदक जीता? तो आप याद रखेंगे बंधुओं कि स्वर्ण पदक जीतने वाले भारतीय हैं नीरज चोपड़ा। कौन? नीरज नीरज चोपड़ा। नीरज चोपड़ा जो हैं वो 2020 के ओलंपिक में भाला फेंक में स्वर्ण पदक जीता है। बंधुओं, ये पहले खिलाड़ी हैं, पहले भारतीय हैं जिन्होंने एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक हासिल किया है। इस बात को आप याद रखेंगे कि ये पहले भारतीय हैं जिन्होंने ओलंपिक के एथलेटिक्स का जो खेल होता है उसमें स्वर्ण पदक जीता है। और व्यक्तिगत रूप से जो स्पर्धा होता है, व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले ये दूसरे भारतीय हैं। याद रखिएगा, ये दूसरे भारतीय हैं जिनको स्वर्ण पदक व्यक्तिगत स्पर्धा में प्राप्त हुआ है। पहले भारतीय थे अभिनव बिंद्रा। अभिनव अभिनव बिंद्रा पहले भारतीय थे जो व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता था। इन्होंने 2008 का जो बीजिंग ओलंपिक्स था, 2008 का बीजिंग ओलंपिक्स, बीजिंग 2000, याद रखिएगा 2008 का जो बीजिंग ओलंपिक्स था उसमें अभिनव बिंद्रा जो थे 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता था। ये शूटिंग के खिलाड़ी हैं। 10 मीटर एयर राइफल शूटिंग में इन्होंने 2018, 2008 के, याद रखिएगा 2018 नहीं, 2008, 2008 के बीजिंग ओलंपिक्स में स्वर्ण पदक जीता था। तो व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय अभिनव बिंद्रा हैं और दूसरे भारतीय हो गए जो व्यक्तिगत स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीत जीता है वो है नीरज चोपड़ा। और पहले एथलेटिक्स के खिलाड़ी हैं। एथलेटिक्स में इन्होंने जो स्वर्ण पदक हासिल किया है वो ये पहले खिलाड़ी हैं जिनको ओलंपिक्स के एथलेटिक्स में स्वर्ण पदक हासिल हुआ है। अब अगला प्रश्न हम लोगों को दे, देखिए कौन सा है, ये 10 है। ये क्या कहता है, दो लगातार ओलंपिक में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? तो आप याद रखिएगा बंधुओं, ये काम करने वाली जो महिला हैं वो है PV Sindhu. PV PV Sindhu, PV Sindhu ये पहली भारतीय महिला हैं जिन्होंने दो ओलंपिक में पदक जीता है। बंधुओं, ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। ये 2016 का जो ओलंपिक था उसमें जो रियो डी जेनेरियो में हुआ था उसमें इन्होंने सिल्वर पदक जीता था, सिल्वर पदक जीता था। और इस बार का जो ओलंपिक है 2020 का टोक्यो ओलंपिक, उसमें इन्होंने कांस्य पदक जीता है। तो ये पहली भारतीय महिला हैं जो लगातार दो ओलंपिक में पदक जीत चुकी हैं। अगला प्रश्न देखिए हम लोगों का प्रश्न संख्या 11 है। ये क्या कहता है, टोक्यो ओलंपिक में भारत ने कितना पदक जीता है? तो आप याद रखेंगे बंधुओं, भारत ने 7 पदक इस ओलंपिक में जीता है। 7 पदक, एक स्वर्ण है, स्वर्ण एक है, दो रजत है, स्वर्ण एक, दो रजत और तीन कांस्य है। कुल मिलाकर के नहीं, तीन नहीं, चार, चार कांस्य है, एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य। तो कुल मिलाकर के भारत ने इस ओलंपिक में सात पदक जीता है, जिसमें एक स्वर्ण पदक है, दो रजत पदक है और चार कांस्य पदक भारत को प्राप्त हुआ है। अगला प्रश्न है हम लोगों का बंधुओं, देखिए 2020 ओलंपिक में किस देश ने सबसे अधिक पदक जीता है? तो ये याद रखिएगा आप कि अमेरिका जीता है सबसे अधिक पदक, नंबर वन स्थान पर इस ओलंपिक में अमेरिका है। ये कुल 113 पदक जीता है, जिसमें उनचालीस स्वर्ण है, उनचालीस स्वर्ण पदक है और इकतालीस रजत है। उनतालीस उनचालीस स्वर्ण, इकतालीस रजत और तैंतीस तैंतीस जो है कांस्य है, तैंतीस कांस्य पदक अमेरिका ने जीता है। बंधुओं, एक प्रश्न और बनेगा, इस ओलंपिक में भारत का कहवा स्थान है वो याद रखिएगा, भारत का अड़तालीसवां स्थान है, अड़तालीसवां स्थान है इस ओलंपिक में। नंबर वन पर अमेरिका है, दूसरे स्थान पर चीन है और तीसरे स्थान पर जापान है। तो इसमें भारत का स्थान क्या हो गया? अड़तालीसवां, इसे आप याद रखेंगे। तो अगला प्रश्न हम लोगों का है प्रश्न संख्या तेरह। देखिए ये क्या है, पुरुषों के संतावन केजी वर्ग में फ्री स्टाइल कुश्ती में किस भारतीय ने रजत पदक जीता? तो बंधुओं ये हैं रवि कुमार, रवि कुमार दाहिया। इन्होंने ही फ्री स्टाइल कुश्ती में रजत पदक जीता है, संतावन केजी पुरुषों का जो वर्ग, जो वर्ग है उसमें। अगला प्रश्न है बंधुओं, किस भारतीय महिला मुक्केबाज ने टोक्यो में कांस्य पदक जीता? तो ये है बंधुओं लोवलीना, लोवलीना बोरगोहेन। बंधुओं लोवलीना बोरगोहेन जो है ये भारतीय महिला मुक्केबाज है जो 2020 के टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है। अगला प्रश्न बंधुओं, भारतीय हॉकी टीम, पुरुष हॉकी टीम ने 2020 ओलंपिक में कौन सा पदक जीता है? फिर से प्रश्न को रिपीट कर रहे हैं, भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने 2020 ओलंपिक में कौन सा पदक जीता?
तो आप याद रखेंगे बंधुओं, कांस्य पदक भारतीय हॉकी टीम ने जीता है। जो भारतीय पुरुष हॉकी टीम है उसने टोक्यो ओलंपिक में कांस्य पदक जीता है। बंधुओं, भारत जो है ओलंपिक हॉकी में आठ बार गोल्ड जीत चुका है और ये जो भारत ने कांस्य पदक जीता है बंधुओं, वो इकतालीस साल बाद जीता है। अंतिम बार हॉकी में भारत ने 1980 में गोल्ड प्राप्त किया था और 1980 के बाद इस बार 2021 में भारत को कांस्य पदक ओलंपिक के हॉकी में प्राप्त हुआ है, पुरुष हॉकी में। बंधुओं, भारत जो गोल्ड आठ बार प्राप्त किया है उसमें देख लीजिए, ये 1928 में, 1932 में, 28 में, 32 में, 1936 में, उसके बाद 1948 में, उन्नीस सौ बावन में, उसके बाद उन्नीस सौ चौंसठ में, बावन के बाद उन्नीस सौ चौंसठ और अट्ठाईस हो गया, बत्तीस हो गया, छत्तीस, अड़तालीस, बावन और छप छप्पन भी प्राप्त किया है, उन्नीस सौ छप्पन और उसके बाद उन्नीस सौ चौंसठ में और फिर उन्नीस सौ अस्सी में भारत ने ओलंपिक हॉकी में गोल्ड प्राप्त किया है। और इस बार इकतालीस साल बाद बंधुओं भारत को कांस्य पदक प्राप्त हुआ है इस ओलंपिक में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।